हेलो फ्रेंड्स, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ट्यूटोरियल क्लासेस पे। आज मैं आपके लिए मुगल काल बाबर से 20 क्वेश्चन करवाने वाला हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आइए सबसे पहला सवाल देखते हैं। सबसे पहला सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पे। सबसे पहला सवाल है, बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को कहाँ हुआ था? बाबर का जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को फरगना में हुआ था। कहाँ हुआ था? फरगना में, ठीक है। सेकंड नंबर सवाल है, बाबर के पिता का क्या नाम था? बाबर के पिता का क्या नाम था? तो बाबर के पिता का नाम उमर शेख मिर्ज़ा था। क्या था? उमर शेख मिर्ज़ा। तीसरा नंबर सवाल है, बाबर की माता का क्या नाम था? बाबर के माता का नाम कुतलुग निगार खानम था। क्या नाम था? कुतलुग निगार खानम, ठीक है। फोर नंबर सवाल है, बाबर ने 8 जून चौदह सौ चौरानवे को राज्य का उत्तराधिकारी प्राप्त किया, तब उसकी उम्र कितनी थी? यानी बाबर ने चौ आठ जून चौदह सौ चौरानवे ईस्वी को राज्य का उत्तराधिकारी प्राप्त किया था, तब उसकी उम्र बारह वर्ष थी। कितनी थी? बारह वर्ष, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं फाइव नंबर सवाल। फाइव नंबर सवाल है, बाबर ने काबुल पर कब कब्जा किया था? बाबर ने काबुल पर कब कब्जा किया था? पंद्रह सौ चार ईस्वी को। यानी बाबर ने काबुल पर पंद्रह सौ चार ईस्वी को कब्जा किया था। सिक्स नंबर सवाल है, बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? बाबर मूल रूप से फरगना का शासक था। कहाँ के शासक था? फरगना का, ठीक है। सेवन नंबर सवाल है, बाबर ने बादशाह की उपाधि कब धारण किया था? बाबर ने बादशाह की उपाधि 1507 ईस्वी में धारण किया था। कब धारण किया था? 1507 ईस्वी में। आठ नंबर सवाल है, गुलबदन बेगम किसकी पुत्री थी? गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी। किसकी पुत्री थी? बाबर की। नाइन नंबर सवाल है, बाबर का पूरा नाम क्या था? तो बाबर का पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। क्या नाम था? जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। अगला सवाल देखते हैं, दस नंबर सवाल। दस नंबर सवाल है, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। कौन था? बाबर। ग्यारह नंबर सवाल है, बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में किया था। कब किया था? पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में किया था। बारह नंबर सवाल है, पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़ी गई थी। कब लड़ी गई थी? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है। पानीपत की तेरह नंबर सवाल है, पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ी गई थी, ठीक है, जिसमें बाबर जीत गए थे और इब्राहिम लोदी हार गए थे। चौदह नंबर सवाल है, इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर ने किस वंश की नींव रखी थी? इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर ने किस वंश की नींव रखी थी? तो मुगल वंश।
किस वंश की नींव रखी थी? मुगल वंश। पंद्रह नंबर सवाल है, खानवा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? खानवा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था। कब हुआ था? बाबर और राणा सांगा के बीच पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। चलिए अगला सवाल है, सोलह नंबर सवाल। सोलह नंबर सवाल है, चंदेरी का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बाबर और मेदिनी रानी राय के बीच हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था? बाबर और मेदिनी राय के बीच। सत्रह नंबर सवाल है, घाघरा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बाबर और अफगानों के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? बाबर और अफगानों के बीच। चलिए अठारह नंबर सवाल है, बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में लिखे थे? बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में लिखे थे? तो तुर्की भाषा में लिखे थे। ठीक है, किस भाषा में? तुर्की भाषा। चलिए अगला देखते हैं उन्नीस नंबर सवाल, बाबर ने बाबरनामा में किसको भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया था? बाबर ने बाबरनामा में किसको भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया था? तो कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया था। बीस नंबर सवाल है, बाबर की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? तो बाबर की मृत्यु पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में आगरा में हुई थी। कहाँ हुई थी? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में आगरा में। चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. और वीडियो को अच्छा लगे प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।